दोस्तों किसी भी उड़ती हुई तितली को देख कर वाकरी में बहुत अच्छा लगता है लेकिन क्या आपको पता है कि जिस तरह से हम किसी भी खाने का स्वाद चखने के लिए अपनी जीव का इस्तेमाल करते हैं तो वही तितलीया किसी भी फूल या पत्ती पर बैट कर अपने पैरों से उसके स्वाद का पता लगाती है यानि कि उनके टेस्ट सेंसर पैरों में होती हैं इसके अलावा तितलीया कुछ भी खा नहीं सकती बलकि मूँ की जगे आग एक सून्ड जैसी नली होती है जिसकी मदद से वो किसी भी फल या फूल का रस चूसती है और ना ही उनका कोई fix body temperature होता है बलकि मोसम के हिसाब से बतलता रहता है लेकिन सर्दियों में वो कम उड़ना पसंद करती है जिसकी वज़े से एक जगे बैठी हुई तितली को पकड़ना थोड़ा सा आसान हो जाता है